Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी कैंडिडेट को पता है कि रेलवे भर्ती को लेकर, आगामी भर्ती को लेकर या फिर जो भर्ती रुका हुआ है उसकी प्रोसेस को लेकर एक स्टैंडिंग मीटिंग होने वाली थी 28 जून को, जो फाइनली जो है सबमिट भी हुई। काफ़ी लंबा मीटिंग भी चला, 28 जून को ये मीटिंग बनी। तो इसके रिगार्डिंग क्या अपडेट बनी, मीटिंग में क्या हुआ, रेलवे की प्रोसेस को लेकर, रिक्रूटमेंट प्रोसेस को लेकर, यहाँ पर जैसे एलपी टेक्नीशियन की नई भर्ती आने वाली है, जेई टेक्नीशियन की नई भर्ती आने वाली है, उसकी प्रोसेस में क्या लगेगा। 2018 में काफ़ी सारी बैकलॉग वैकेंसीज पेंडिंग है, जैसे कि RRB JE की इतनी ज़्यादा हालत ख़राब है कि डीवी मेडिकल हो चुका है लेकिन उन लोग को ज्वाइनिंग नहीं मिला है। ALP टेक्नीशियन की पैनल के बारे में जानकारी मिलनी थी। Then यहाँ पे ग्रुप डी एग्जाम जो है रिसेंटली जो 2019 में आई है उसकी कब होगी एग्जामिनेशन, इसको डेट को लेकर काफ़ी सारा यहाँ पर जो बातें हैं वो होने वाली थी 28 जून को, जो काफ़ी सारा चर्चा हुआ है। तो क्या हुआ मीटिंग में, अपडेट को लेकर पूरी डिटेल्स आपको देने वाले इस वीडियोस में। तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं पूरा देखेगा, क्योंकि रेलवे के संबंधित आगामी आने वाली वैकेंसीज और काफ़ी सारा चेंजेज इस बार होने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। ओके गाइस, तो स्टार्ट करते हैं वीडियोस को, ए टू जेड प्रोसेस जानेंगे। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। मीटिंग को लेकर जो यहाँ पर अपडेट आई है, काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल में, पेपर न्यूज़ पेपर में यहाँ पर जो है आर्टिकल निकाली गई, आपने सुना भी होगा। संसद में गूंजा जेई व टेक्नीशियन की प्रतीक्षा समाप्त करने का मुद्दा, यानी कि जो वेटिंग लिस्ट यहाँ पर था वो 80% वेटिंग लिस्ट के बारे में बताया जा रहा था, बट अभी 100% वेटिंग लिस्ट जल्द क्लियर करने के बारे में इसमें बताया गया। देख सकते हैं रेलवे जूनियर इंजीनियर और टेक्नीशियन पद के अभ्यर्थियों की प्रतीक्षा सूची समाप्त करने की मुद्दा मंगलवार को संसद में रेलवे की Standing_Committee की बैठक में उठा। तो ये सारी चीज़ें जो हुई है, तो ये एक छोटा सा अंश है, इसकी जितनी भी अपडेट है चलिए अब देने वाले हैं ट्विटर के माध्यम से। देखिए पहले पूरा आर्टिकल समझिएगा, उसके बाद हम बताएंगे ALP technician group D exams के बारे में। जो यहाँ पर कमेटी बैठाई गई उसमें से काफ़ी सारे पॉपुलर पॉपुलर जो लीडर हैं उनको इनवाइट किया गया संसद भवन में, जिनमें से एक मनोज कुमार झा भी थे और इनका कमेंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्विटर के माध्यम से। आज Railway Standing_Committee की मीटिंग में जेई और टेक्नीशियन को लेकर जो स्टैंड बाय जो से निकाल 100% वेटिंग क्लियर करने की मांग की। सुखद था कि दलीय दायरों से इतर सभी सदस्यों ने एकजुटता दिखाई। ये भी आग्रह किया कि रेलवे एक रिक्रूटमेंट कैलेंडर प्रसारित करे जिससे युवाओं के मन में शक या जो संभव है वो ना रहे। अब यहाँ पर तीन बड़े अपडेट आपकी सबकी होने वाली है, ध्यान से सुनना। पहली क्या होगी, जो जेई और टेक्नीशियन की वेटिंग लिस्ट है, यानी कि वो हंड्रेड परसेंट अब क्लियर होगी, वो भी जल्द से जल्द। Then दूसरा यहाँ पर क्या होगा कि अब रेलवे जो है बिल्कुल एसएससी की तरह रिक्रूटमेंट को लेकर एक एग्जाम कैलेंडर जारी करेगी। देखिए, हालांकि हम सबने कई बार प्रोटेस्ट भी किया है एलपी टेक्नीशियन को लेकर एंड सॉरी एनटीपीसी एंड ग्रुप डी को लेकर, जिसमें से मांग हमेशा उठी है कि एक एग्जाम कैलेंडर जारी करे रेलवे, ताकि उसके हिसाब से स्टूडेंट अपनी प्रिपरेशन करे। एग्जाम्स निकलती कब है, फॉर्म निकलती कब है, डलती कब है, मॉडिफिकेशन लिंक कब ओपन होती है, एग्जाम्स कब होती है, जिसका कोई भी लिखित में जो है रेलवे कभी नहीं देती है। तीन साल हो चुके हैं एक एग्जाम को प्रोसेस करने में। मानो ग्रुप डी की एग्जामिनेशन अभी सोचो दो हज़ार उन्नीस में निकली, दो हज़ार बाईस खत्म होने वाली है, मीट चल रही है, इसके कोई भी नोटिफिकेशन अभी तक नहीं जारी किया गया कि एग्जामिनेशन कब हो। इसका प्रोसेस क्या आप सोचो, अगर बंदा यूपीएससी की भी तैयारी अगर तीन साल में करे ना तो आईएएस बन जाएगा वो, और यहाँ पे बेचारों से ग्रुप डी का एग्जाम नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ें रेलवे ने फैसला लिए। सबसे पहले जेई और टेक्नीशियन, टेक्नीशियन वही वाली दो हज़ार अठारह वाली। Then guys एक और पॉपुलर लीडर हैं डॉक्टर समर सिंह सोलंकी करके हैं, इनको भी इनवाइट किया गया था यहाँ पर और ये भी पार्टिसिपेट किए थे। इनका भी ट्वीट है, आप देख सकते हैं। नई दिल्ली रेलवे संसदीय समिति बैठक, आज संसदीय सचिवालय में रेलवे संसदीय अस्थायी समिति की बैठक, रेलवे विभाग के अनेक विषय के साथ रेलवे भर्ती प्रक्रिया सहित अनेक बिंदुओं पर जो है वो चर्चा हुई है। ये मीटिंग की इमेज है जिसे आप देख सकते हैं। अब बोलोगे सर ये दिखाने का फ़ायदा क्या है? ये दिखाने का सिर्फ आपका ये मतलब है कि रेलवे द्वारा जी इस ऑफिशियल एक मेमोरेंडम जारी नहीं किया गया अभी तक, इसलिए जितने भी कमेटीज जो लीडर थे पॉपुलर वो जो पार्टिसिपेट किए हैं वो अपने ट्वीट में बता रहा हूँ। बाद में इसकी कॉल्यूशन इसमें क्या क्या हुई है जो सबने अपने डिस्कस किया है अपने अपने ट्विटर ट्विटर हैंडल पे। इसी तरह एक और पॉपुलर लीडर है हमारी ज, देख सकते हैं जसकौर मीना जी, इनको भी इन्वाइट किया गया था, इनका भी ट्वीट है। आज दिल्ली में आहूत railway Standing_Committee की बैठक में विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की, जिनमें से जेई और टेक्नीशियन पे, यानी कि सीधा इसमें जो है गाइस वो लगभग लगभग रखो कि 50% फोकस जो किया गया है वो जेई और Technician Recruitment को एक बहुत बड़ा मुद्दा है यार जेई और टेक्नीशियन, जिसमें से स्टैंड बाई से निकालकर हंड्रेड परसेंट वेटिंग क्लियर करने की ये सबसे पहले जो है प्रमुखता से उठाया गया, यानी कि सबसे पहला काम जो यही। हालांकि काफ़ी सारे कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, बहुत बुरी हालत हो चुकी थी जेई वालों के लिए, जिस पर सभी सदस्यों ने एकजुटता दिखाई है और ये भी यहाँ पे पार्टिसिपेट की, जिनके यहाँ पर ये पीक है जो लगाई गई है मीटिंग कमेटी की। देख सकते हैं बहुत बड़ी मीटिंग ऑर्गेनाइज यहाँ पर हुई है। और एक पॉपुलर लीडर और हैं गाइस डॉक्टर अमर सिंह, यहाँ पर देख सकते हैं इनका भी ट्वीट है, ये भी इन्वाइट किए गए थे। और at the meeting of the Standing Committee on Railway today, there was a serious discussion हुआ about the issues related to railway recruitment as well about the unemployed youth of RRB J E C N zero three oblique two thousand eighteen notification को लेकर। यानी कि आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा फोकस किया गया 2018 के जेई रिक्रूटमेंट को लेकर, क्योंकि बहुत बड़ा मुद्दा था यहाँ पे बन के आ चुका था यहाँ पर, जो कि डीवी हो चुका है, मेडिकल हो चुका है, then ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, प्लस वेटिंग लिस्ट यहाँ पर जो है वो क्लियर नहीं की गई आज तक। तो गाइस अगर इन रिसोर्सेज को देखते हुए, सभी की ट्वीट हैंडल को देखते हुए, जितने भी मैंने बताया सबको नज़र करते हुए यहाँ पर ये निकल के आता है कि जेई और टेक्नीशियन पे बहुत ही ज़्यादा जोर दिया गया है आप सभी कैंडिडेट के लिए, एंड कई सारी जो है वहाँ पर टॉपिक पे डिस्कस किया गया है। अब यहाँ पर होने वाली क्या थी कि गाइस वहाँ पर पहले एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, आपको पता है कि 28 जून को जो न्यू अपकमिंग जो टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट है, जैसे कि एलपी टेक्नीशियन हो गया, ग्रुप डी भर्ती को लेकर एक मीटिंग बैठने वाली है। तो मीटिंग तो भाई साहब बैठी है अट्ठाईस जून को, लेकिन अधिकतर यहाँ पर चर्चा देखने को मिल रहा है जेई और टेक्नीशियन को। अब यहाँ पर हो रहा है कि एलपी टेक्नीशियन आगामी रिक्रूटमेंट और सबसे बड़ी समस्या जो यहाँ पर ग्रुप डी वैकेंसीज अभी पेंडिंग है उसकी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, उसका क्या हुआ, अब यहाँ पर यह मुद्दा है। तो ये सबकी मीटिंग को देखते हुए गाइस सबसे पहले यहाँ पर आ, क्लियर किया जाएगा जेई और टेक्नीशियन 100% जो वेटिंग है उसको, उसके बाद यहाँ पर किया जाएगा। लेकिन जो जुलाई से ग्रुप डी की एग्जामिनेशन होने वाली थी, ALP टेक्नीशियन जो आगामी रिक्रूटमेंट है या फिर एग्जाम कैलेंडर, सबसे पहला होगा कि आपका एग्जाम कैलेंडर यहाँ पर जारी हो सकती है, वो भी ऑफिशियल होगी तब, क्योंकि इस कमेटी की हमेशा होती है Standing_Committee, जब भी बैठती है उसकी कोई ना कोई एक मोमेरेंडम आता है, यानी कि एक ऑफिशियल नोटिस जारी होती है। कल आज कम से कम एक दिन हो चुका है, दो दिन हो गया, कल मीटिंग बैठी आज, अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आई है इसके रिगार्डिंग कि एक्चुअली में हुआ क्या और किस चीज़ें पे यहाँ पर जो है फाइनली जो है रेलवे ने स्वीकारा है। ओके, तो हमें वेट करना होगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। फिलहाल मैं यही बताना चाहता था दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बाईस में जो अभी 28 जून को मीटिंग बैठी है, बस इतना सा प्रोसेस हुआ है। जेई टेक्नीशियन पे 100% वेटिंग क्लियर करने पे काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया है, आगामी रिक्रूटमेंट पर भी दिया गया है, क्योंकि कई और भी टॉपिक हैं जो कि ऑफिशियल नोटिस आएगी तभी पता चलेगी। काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे इसको लेकर, तो ये चीज़ें पता चली आज आपको कि क्या है क्या आ, नहीं हुई है मीटिंग में, और जैसे ही ऑफिशियल आती है हम फिर से लेकर आ जाएंगे आपके लिए। तो होपफुली गाइस सही अपडेट देनी थी। वीडियोस कैसी लगी जरूर बताएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।